Hello friends, welcome to my study fit physical education channel. दोस्तों ये है एनाटॉमी फिजियोलॉजी के आठवां वीडियो जो ये muscle से रिलेटेड है। इसमें बीस क्वेश्चंस हैं। muscle से सात आठ वीडियो हो गए एंड कोशिका से रिलेटेड। एंड दोस्तों M P वर्ग two three, U P T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four and अन्य सभी physical education कंपटीशन का यदि आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेली बेसिस मेरे साथ जुड़े रहिए और फ्री में वीडियो अवेलेबल है, डेली बेसिस प्रैक्टिस करते रहिए। जैसा कि आपका प्रश्न था कि एम पी वर्ग टू का जो मेन एग्ज़ाम है सुपर टेट कब होगा, दोस्तों अभी कुछ भी पता नहीं चल रहा है तो मैं भी कैसे आपको बताऊं, इसलिए जो भी हो रहा है आप बस तैयारी करते रहिए, जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें से कुछ समय निकाल करके पढ़ते रहिए और जब भी कहीं भी वैकेंसी आएगी वहाँ पे अप्लाई कीजिए और आपका होना चाहिए, बस इतनी तैयारी के साथ रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, कौन सी मांसपेशियां हमारे शरीर के कुल वजन के 2.5 भाग होती है? तो दोस्तों ये आपका होता है स्वैच्छिक मांसपेशियां यानी कि वॉलंटरी मसल्स। जैसे कि जो स्वैच्छिक वॉलंटरी मसल्स जी हम स्केलेटल मसल्स या स्ट्रेटाइड या स्ट्रिपेड मसल्स भी कहते हैं। जैसे कि मांसपेशियां जो है वो हमारे पूरे शरीर के वजन का 45% भाग होती है, जिसमें से 40% यानी कि 2.5% ओनली आपकी कंकाल मांसपेशियां स्केलेटल मसल्स वॉलंटरी मसल्स पाई जाती हैं। मांसपेशियां कुल संख्या छः सौ उनतालीस होती है, जिसमें से 400 मांसपेशियां केवल कंकाल मांसपेशियां स्केलेटल मसल्स का पाया जाता है। मांसपेशियों में एक बटे चार भाग प्रोटीन यानी कि पच्चीस परसेंट प्रोटीन और तीन बटे चार भाग पानी यानी पचहत्तर परसेंट पानी होता है, याद रखिएगा। और सर्वाधिक पेशियां पीठ में पाई जाती हैं और मुस्कुराने के दौरान मुख में बारह पेशियां कार्य करती हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, जॉगिंग और खेलने क्या करते हैं? तो आपको पता है कि जांघ के पीछे की जो मसल्स होती है उसको पिंडली की मसल्स को छोड़कर जॉगिंग करने से सभी शरीर की मांसपेशियां मजबूत होती हैं, लेकिन यहाँ पे खेलना शामिल किया है तो दोनों मिलकर के सभी मांसपेशियों को मजबूत करती हैं जॉगिंग एंड खेलना। और जो है मांसपेशियों का उचित विकास होता है, आकार में वृद्धि होती है और मजबूती प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, एटीपी इसमें भंडारित रहता है, एटीपी इज स्टोर्ड इन। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं एटीपी जो है जिसका फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जो हमारे शरीर में ऊर्जा का मुख्य स्रोत है, इंस्टेंट ऊर्जा का। तो मांसपेशी में ये स्टोर होता है, जैसा कि आप जानते हैं इसका निर्माण जो होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, वायवीय श्वसन के द्वारा, कोशिकीय श्वसन के द्वारा।
और फिर जो है ये निर्माण होने के बाद मांसपेशियों में इकट्ठा रहता है। जब कोई हम वर्क करते हैं तो वो तुरंत वो है ऊर्जा देता है और इसके द्वारा ऊर्जा की पूर्ति सूक्ष्म काल के लिए किया जाता है। एटीपी पीसी प्रणाली आपने पढ़ा होगा। एटीपी जो है एडीपी प्लस पीआई में तोड़कर ऊर्जा देता है और ये इंस्टेंट होता है और स्ट्रेंथ वाले एक्टिविटी, हाई इंटेंसिटी, जो हाई इंटेंसिटी वाले वर्क होते हैं इसमें ये काम करता है। जैसे एक से दो या तीन मिनट तक की जो क्रियाएं होती हैं एंड इससे ज़्यादा की क्रियाओं में जो है हमारे जो ग्लाइकोजन होते हैं, ग्लूकोज होते हैं, उसको बर्न करके हमारे जो शरीर में फैट होता है उसको बर्न करके ऊर्जा मिलती है एंडोरेंस वाले खेलों में। क्वेश्चन नंबर फोर है, ट्राइसेप्स पेशी का मुख्यतः निम्नलिखित किस प्रक्रिया से संबंध है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो बाइसेप्स मसल्स होती हैं, जो हमारा ह्यूमरस हड्डी होती है बाह की, उसके ऊपर जो है बाइसेप्स होती है जो कोहनी को मोड़ने यानी कि नी फ्लै एल्बो फ्लेक्शन करने में मदद होती है। और उसके जो विपरीत होती है बाइसेप्स के ट्राइसेप्स होता है जो कोहनी को विस्तार यानी कि एल्बो एक्सटेंशन करने में मदद करती है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number B, elbow extension यानी कोहनी विस्तार। क्वेश्चन नंबर फाइव है, सोलियस मांसपेशी कहाँ स्थित होती है? Where is the soleus muscles located? तो सोलियस मांसपेशी जो है पाँव के निचले भाग में स्थित होती है। जैसे कि सोलियस मांसपेशी का उद्गम जो है, जो टिबिया फिबुला हड्डी होती है तो फिबुला के शीर्ष से एंड टिबिया की ऊपरी सतह पर होता है तथा निवेशन जो है एल्केनियस के पोस्टीरियर सतह पर होता है। सोलियस मांसपेशी पाँव के निचले हिस्से में स्थित होती है जो गैस्ट्रोनिमियस से मिलकर पिंडली का मांसल भाग बनाती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बाइसेप्स फेमोरिस मांसपेशियां हैं, इसकी मूवमेंट से मुख्यतः उत्पन्न होने वाली प्रक्रिया का क्या नाम है? तो दोस्तों बाइसेप्स फेमोरिस जो है वह जांघ के पीछे की मसल्स है जो हेमस्ट्रिंग ग्रुप की है। जैसे कि जांघ के पीछे की मसल्स को हेमस्ट्रिंग मसल्स कहते हैं और जांघ के सामने के मसल्स को क्वाड्रिसेप्स कहते हैं। जांघ के सामने वाली मसल्स क्वाड्रिसेप्स चार मांसपेशियों से मिलकर बना होता है जो हिप को मोड़ने या घुटने को विस्तार करने में काम आती है। तो जो, जो जांघ के पीछे की मसल्स होती है हेमस्ट्रिंग, वो तीन मांसपेशियों से मिलकर बनी होती है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडेनियस। यह ग्रुप जो है क्या करती है, ये हिप को विस्तार करने और घुटने को मोड़ने में काम आती है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बाइसेप्स फेमोरिस जो है घुटने को आकुंचन यानी कि मोड़ने में, नी फ्लेक्शन करने में काम आती है।
क्वेश्चन नंबर सेवन है स्टेटमेंट्स बेस पे। अभिकथन ए है कि मांसपेशी रासायनिक शक्ति का यांत्रिक कार्य में बदलने वाली यंत्र है। तो दोस्तों ये बात राइट है, जो हमारी मसल्स होती हैं रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। एंड तर्क आर है कि अस्थि मांसपेशी को ऐच्छिक मांसपेशी कहते हैं। यहाँ पे अच्छी नहीं होगा दोस्तों, ऐच्छिक मांसपेशी यहाँ पे होगा। यहाँ पे याद रखिएगा अस्थि मांसपेशी को अच्छी नहीं, यहाँ पे ऐच्छिक होगा, टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, ठीक है। तो अस्थि मांसपेशी को ऐच्छिक मांसपेशी कहते हैं, आपको पता है कि अस्थि मांसपेशी को हम skeletal muscles, voluntary muscle, steatoid muscle, stippled muscles कहते हैं, जो हमारी इच्छा के अनुसार संचालित होती है। बट यहाँ पे जो तर्क, जो अभिकथन ये है कि मांसपेशी रासायनिक शक्ति का यांत्रिक कार्य में बदलने वाली यंत्र ही बात सही है। कैसे बदलती है इसके बारे में तर्क आर को बताना चाहिए, बट नहीं बताया है, और इसलिए ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या नहीं है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा कि ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट है, मांसपेशी संकुचन का प्रत्यक्ष स्रोत क्या है? The direct source of muscles contraction. तो आपको पता है वो है हमारा शर्करा यानी कि शुगर यानी कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज। क्वेश्चन नंबर नाइन है, अधिक मात्रा में सफ़ेद पेशी तंतु पाए जाते हैं। White muscle fibre are found in large quantity in. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे मांसपेशी फाइबर दो प्रकार के होते हैं, red muscle fibre and white muscle fibre. जो वाइट muscle फाइबर होते हैं वो फास्ट ट्विस्ट यानी जल्दी जल्दी संकुचित होते हैं और अनएरोबिक क्रियाओं और स्प्रिंटर यानी कि स्पीड वाले हाई इंटेंसिटी वाले कम समय में हाई स्पीड से होने वाली क्रियाओं में ये ज़्यादा काम करता है, इसलिए अनएरोबिक क्रियाओं में ये काम करता है, जैसे कि फर्राटा दौड़, हंड्रेड मीटर दौड़, भारोत्तोलन यानी वेट लिफ्टिंग आदि में। और जो रेड muscle फाइबर होता है वो स्लो ट्विस्ट होता है, धीरे धीरे संकुचित होता है और यह जो है एंडोरेंस वाले खेलों, एरोबिक वाले खेलों में जैसे ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्रिया संपन्न होती है उसमें ज़्यादा एक्टिव रहता है। तो जो हमारा वाइट muscle फाइबर होता है वो कंकाल मांसपेशियों यानी ऐच्छिक पेशियों जो स्केलेटल मसल्स होती हैं उसमें ज़्यादा होती हैं, और जो रेड muscle फाइबर होती हैं वो अनैच्छिक पेशी में पाई जाती है और हृदय पेशियों में, और सबसे ज़्यादा रेड muscle फाइबर जो है हृदय पेशियों में पाया जाता है।
तो यहाँ पे अधिक मात्रा में पेशी तंतु, सफ़ेद पेशी तंतु किसमें पाए जाएंगे दोस्तों? यहाँ पे मैराथन धावक में, क्रॉस कंट्री धावक में, मध्यम दूरी के धावक में, इन सभी में रेड muscle फाइबर पाए जाएंगे। जबकि आपका फर्राटा दौड़ धावक में यानी कि स्प्रिंटर में आपका वाइट muscle फाइबर ज़्यादा पाए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दस है कि कंकाली पेशियों या हड्डियों का सामंजस्य पूर्ण कार्य शारीरिक उत्तोलकों का जटिल तंत्र बनता है, ये बात सही है। तर्क आर है कि कोहनी का आकुंचन द्वितीय प्रकार का उत्तोलक है। नहीं दोस्तों, flexion of elbow in the second type of lever नहीं है। जैसे कि आप जानते हैं कि एक्सटेंशन ऑफ फोरआर्म यानी कि कोहनी का जो विस्तार होता है ये प्रथम प्रकार के उत्तोलक में आता है, और जो कोहनी का मोड़ना यानी कि फ्लेक्शन होता है वो तृतीय प्रकार के उत्तोलक में होता है। तो ये आपका आर जो है सीधे गलत है, तो ए सही है बट आर गलत है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, ए सही है किंतु आर गलत है। जैसा कि आप जानते हैं जो हमारा उत्तोलक है तीन प्रकार का होता है। प्रथम प्रकार के उत्तोलक में एक्सेस बीच में, और द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में जो है आपका रेसिस्टेंस यानी कि भार बीच में, और तृतीय प्रकार के उत्तोलक में फोर्स बीच में होता है। इसके बारे में मैंने अच्छे से बनाया हुआ है वीडियो, आप देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कौन सी मांसपेशी को लिफ्टर मांसपेशी कहते हैं? Which muscles is called lifter muscles. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे डेल्टाइड मसल्स को हम लिफ्टर मसल्स कहते हैं। डेल्टाइड मसल्स को हम लिफ्टर मसल्स कहते हैं। यहाँ पे बाइसेप्स पेशी जो है कोहनी को मोड़ने में काम आती है। हैमस्ट्रिंग मसल्स जो है हिप को विस्तार करने और घुटने को मोड़ने में काम आती है। कॉफ मांसपेशी को हम गैस्ट्रोनेमियस कहते हैं, जो पैर के पिछले भाग में होती है। एंड जो हमारा बॉक्सर मसल्स होती है serratus anterior, rowing muscles latissimus dorsi, swimmer muscles deltoid and latissimus dorsi, throwing muscles pectoralis major, tailor muscles sartorius, mallakhamb में rider muscles adductor longus, lifter muscles deltoid and calf muscles gastrocnemius, right climber muscles latissimus dorsi. और आगे की ओर झुकने को में जो है कौन सी मांसपेशी संकुचित होता है? तो क्वाड्रिसेप्स मसल्स। क्वेश्चन नंबर बारह है, प्रत्यक्ष रूप से एनाबॉलिक स्टेरॉयड से प्रभावित होता है। Which organ is directly affected by anabolic steroids. तो दोस्तों एनाबॉलिक स्टेरॉयड्स जो है मांसपेशियों की वृद्धि को जो है सक्रिय या उत, और उत्तेजित करता है। एथलीट को कठिन प्रशिक्षण तथा तुरंत उबरने अर्थात पुनः शक्ति प्राप्त करने में सहायता करती है। जैसे आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा कि डायरेक्ट जो है प्रत्यक्ष रूप से एनाबॉलिक स्टेरॉयड किसको प्रभावित करती है, तो मसल्स को, मांसपेशियों में असीम शक्ति बढ़ा देती है। जैसे कि आप जानते हैं एनाबॉलिक स्टेरॉयड जो है पुरुष के हार्मोन टेस्टोस्टेरोन जैसा समझा जाता है। एनाबॉलिक स्टेरॉयड जो है खेल की दुनिया में सबसे अधिक डोपिंग के रूप में प्रयोग होता है। एनाबॉलिक स्टेरॉयड को हम शॉर्ट में ए ए एस बोलते हैं, यानी कि एंड्रोजेनिक एनाबॉलिक स्टेरॉयड। एंड्रोजेनिक्स का अर्थ होता है पौरुष तत्व यानी कि मस्कुलिन, और एनाबॉलिक का अर्थ होता है टिश्यू बिल्डिंग यानी ऊतकों का निर्माण। एनाबॉलिक स्टेरॉयड को पुरुष के हार्मोन टेस्टोस्टेरोन के जैसा समझा जाता है। एंड जैसे इसमें क्या होता है कि एनाबॉलिक स्टेरॉयड से पेशियों की ताकत व सहनशीलता में वृद्धि को और सक्रिय बनाती है और मानसिक रूप से व्यक्ति जो है अपने को मजबूर समझने लगता है। यदि एनाबॉलिक स्टेरॉयड को महिलाएं सेवन करती हैं तो उनमें पौरुष तत्व के गुण आ जाते हैं, जैसे आवाज़ भारी होना, दाढ़ी मूछ होना आदि। एनाबॉलिक स्टेरॉयड्स के अंतर्गत बहुत सारे एजेंट्स यानी प्रेरक आते हैं, जैसे कि आपका nandrolone, stanozolol, testosterone, trenbolone, methyl testosterone, metenolone and tetrahydrogestrinone, estrinone आदि आते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, कॉफ पेशी को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो दोस्तों आपको पता है कि कॉफ मसल्स को गैस्ट्रोनेमियस मसल्स को कॉफ मसल्स के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि मांसपेशियां जो इच्छा या दिमाग से संचालित होती हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो आप सबको पता है उसे हम ऐच्छिक मांसपेशियां यानी कि वॉलंटरी मसल्स कहते हैं। ये तंत्रिका तंत्र के चेतन नियंत्रण में मनुष्य की इच्छा अनुसार कार्य करती हैं, तो इन्हें ऐच्छिक पेशियां कहते हैं। जैसे हाथ पाँव में जो स्केलेटल मसल्स होती हैं उसे हम कहा जाता कहते हैं। जैसे कि दोस्तों जो हमारी मसल्स ऐच्छिक मसल्स होती हैं ये सी एन एस यानी कि सेंट्रल nervous system यानी हमारे दिमाग से संचालित होती है, जबकि जो हमारी अरेखित पेशियाँ यानी अनैच्छिक पेशियाँ और हृदय पेशियाँ होती हैं वो जो है दोनों ए एन एस यानी कि ऑटोनॉमिक nervous system के द्वारा संचालित होती हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, रेक्टस एब्डोमिनस मांसपेशी घूमती है। तो दोस्तों जैसा कि रेक्टस एब्डोमिनस पेट की बीच की सीधी पेशी होती है और ये घूमती है नौली में, जैसे कि दायां नौली बायां नौली पेट को घुमाया जाता है, अरे आगे झुककर दोनों हाथ घुटने पर रखकर आगे झुककर पेट निकालकर दाएं से बाएं पेशी को यानी रेक्टस एब्डोमिनस मसल्स को घुमाया जाता है, जिसको नौली कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, पेट की मांसपेशी के विकास के लिए उपयुक्त व्यायाम है। Which exercise is suitable for abdominal muscles development. दोस्तों एब्डोमिनल मसल्स यानी पेट की मसल्स को मजबूत और स्ट्रांग बनाने के लिए, सहनशीलता बढ़ाने के लिए उसमें घुटने मोड़कर सीटअप्स लगाना होता है। जैसे कि अक्सोड़ी प्रदेश का फ्लैक्शन करना है आपको तो क्रंच मशीन का यूज करेंगे। अगर पेट का निचला क्षेत्र तो लोअर क्रंचिंग और पेट का ऊपरी क्षेत्र तो अपर क्रंचिंग यानी कि सीटअप्स का प्रयोग करेंगे। सीटअप्स जो है तृतीय प्रकार का उत्तोलक है जिसमें फोर्स बीच में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि मांसपेशियों के उस प्रकार को बताइए जो शरीर की गति करते समय सिकुड़ती हैं। Name of the type of muscles that contract when the body moves. तो दोस्तों आपको पता है जो शरीर की गति करते समय सिकुड़ती हैं उसे हम क्या कहते हैं, जो गति करने में मुख्य भूमिका अदा करती हैं उसे हम कहते हैं एगोनिस्ट। और उसके विपरीत जो अदा करती हैं उसे हम एंटागोनिस्ट कहते हैं। तो एगोनिस्ट को मूवर्स या एगोनिस्ट कहते हैं जो किसी गति को करने के लिए मुख्य भूमिका अदा करती है और संकुचन के दौरान यानी कॉन्ट्रैक्टिंग कंसेंट्रिक रूप से संकुचित होती है। कई प्रकार की गतियों में एक से अधिक मूवर्स कार्य करते हैं, जैसे प्राइम मूवर्स मुख्य मांसपेशी और असिस्टेंस मूवर्स सहायक मांसपेशी। जैसे हम एल्बो को फ्लेक्शन कर रहे हैं तो इसमें मुख्य भूमिका अदा कर रही है फ्लेक्शन करने में बाइसेप्स। तो यहाँ पे बाइसेप्स जो है एगोनिस्ट हो गया और उसकी विपरीत भूमिका अदा कर रही है ट्राइसेप्स, तो ट्राइसेप्स यहाँ पे एंटागोनिस्ट हो गया। लेकिन इसके विपरीत जो हम एल्बो को फ्लेक्शन करते हैं, फैलाते हैं, तो उसमें मुख्य भूमिका अदा कर रही है हमारा ट्राइसेप्स मसल्स। तो यहाँ पे एगोनिस्ट ट्राइसेप्स हो गया, उसके विपरीत अदा कर रही है बाइसेप्स मसल्स, तो बाइसेप्स यहाँ पे हो गया एंटागोनिस्ट। एंड यहाँ पे जो है आपका स्टेबलाइजर का मतलब होता है चिपके रहना, यानी यहाँ पे पेशी दोनों सिरे पर हड्डी से चिपकी रहती है जो पेशी को बल लगाने में सहायक करती है। यानी कि इसमें स्टेबलाइजर में संकुचन के दौरान पेशी के मध्य क्षेत्र पर बल लगता है और दोनों सिरों के बराबर बल के साथ मध्य की तरफ खींचती है। एंड न्यूट्रलाइजर्स का मतलब होता है कि गति के दौरान पेशी अन्य कोई गलत गति नहीं करती। फॉर एग्जाम्पल जैसे एल्बो फ्लेक्शन के दौरान सुपाइनेशन नहीं होता क्योंकि पेशी कोई अनावश्यक गति नहीं होने देती है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, बड़ी मांसपेशी है। तो दोस्तों आपको पता ही है कि बड़ी मांसपेशी कौन सी है। तो बड़ी मांसपेशी हमारी जो है हिप की मसल्स ग्लूटस मैक्सिमस है। जो हिप की मसल्स ग्लूटस मसल्स होती है तीन प्रकार की से मिलकर बनी होती है, ग्लूटस मैक्सिमस, ग्लूटस मीडियस और ग्लूटस मिनिमस। ग्लूटस मैक्सिमस शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी है, जबकि ग्लूटस मिनिमस जो है कूल्हे की सबसे छोटी और सबसे गहरी मांसपेशी है।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मांसपेशियां मानव शरीर को क्या प्रदान करती हैं? Muscles provide what to the human body. तो दोस्तों मांसपेशियों के कारण ही शरीर एक सुडौल दिखाई देता है, एक निश्चित आकार आकृति प्रदान होती है हड्डियों पे चढ़ के, ठीक है। तो स्ट्रक्चर तो प्रदान करता है आपका हड्डियाँ, बट उसको एक अच्छे शेप में आपको प्रदान करती है आकृति। तो ये मांसपेशियाँ होती हैं, हमारी गतिविधियों को शक्ति भी प्रदान करती हैं, गति प्रदान करती हैं, अस्थियों के साथ शरीर के सूक्ष्म अंगों की रक्षा भी करती हैं। क्वेश्चन नंबर बीस लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का। शरीर के टूटे फूटे मांसपेशियों को ठीक करने के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? तो दोस्तों आपको पता ही है कि कार्य के आधार पर पोषक तत्वों को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। ऊर्जा प्रदान करने वाले, जिसमें कार्बोहाइड्रेट और वसा आता है, और शरीर को टूट फूट की मरम्मत करने वाले प्रोटीन, और तीसरा है आपका शरीर की रक्षा करने वाले विटामिन एंड मिनरल्स। तो यहाँ पे टूट फूट, शरीर के टूट फूट मांसपेशियों को ठीक करने के लिए इनमें से क्या आवश्यक है? तो प्रोटीन आवश्यक है। प्रोटीन जो है कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से मिलकर बना होता है। कभी कभी यह सल्फर आदि तत्वों से बना होता है, जबकि आपका जो कार्बोहाइड्रेट और वसा होता है वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है। देखिए प्रोटीन जो है कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, नाइट्रोजन उप-, उपस्थिति के कारण ये अलग होता है सबसे। और प्रोटीन नए ऊतकों को बनाती है और टूटे फूटे ऊतकों की मरम्मत करती है, साथ ही साथ जल तथा अम्लों को में संतुलन भी बनाती है। प्रोटीन जो है अमीनो एसिड्स में टूटता है और एक ग्राम प्रोटीन में 4.1 कैलोरी ऊर्जा मिलती है, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में भी 4.1, जबकि एक ग्राम वसा यानी फैट में 9.1 कैलोरी ऊर्जा मिलती है। जैसे कि दोस्तों प्रत्येक जीव की कोशिकाओं में जैवरस यानी प्रोटोप्लाज्म पाया जाता है। शरीर की वृद्धि और टूट फूट की मरम्मत के लिए और पुनः उत्पादन का कार्य करता है हमारा प्रोटीन। और किशोरों के लिए आवश्यक अमीनो अम्ल होता है आर्जिनिन तथा हिस्टिडिन। शरीर, हमारे शरीर में 20 से 22 अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं, जिसको दो भागों में डिवाइड किया गया है, इसेंशियल और नॉन इसेंशियल। इसेंशियल जो आवश्यक अमीनो एसिड होती है वो 9 अमीनो एसिड होती है, जबकि नॉन इसेंशियल जो होती है हमारे जो शरीर स्वयं निर्माण करता है भोज्य पदार्थों के पाचन के बाद, वो 13 अमीनो एसिड होते हैं। और जो हमारा इसेंशियल यानी आवश्यक अमीनो एसिड होता है ये भोजन से प्राप्त होता है, 9 होती हैं, जैसे leucine, isoleucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, valine, tryptophan और हिस्टिडिन। जैसे प्रोटीन की प्राप्ति के स्रोत को दो भागों में बांटा गया है, animal protein and vegetable protein. Animal protein यानी क्लास ए प्रोटीन में 8 प्रोटीन आती है, जिसमें से 5 आवश्यक आठ आवश्यक प्रोटीन में से पाँच इसमें पाया जाता है क्लास ए प्रोटीन में। जैसे कि मायोसिन प्रोटीन जो होता है वसा रहित मांस मछलियों से प्राप्त होता है। जो एल्ब्यूमिन होता है अंडे के सफ़ेद वाले भाग से पाया जाता है और दूध के लैक्ट, दूध में लैक्ट एल्ब्यूमिन पाया जाता है। रक्त प्लाज्मा के सेरम से भी पाया जाता है। इसका संश्लेषण यकृत में होता है। जो वाइटेलिन होता है अंडे की जर्दी यानी पीले वाले भाग से पाया जाता है। कैसिनोजिन जो प्रोटीन होता है दही व पनीर से प्राप्त होता है। ग्लोब्यूलिन जो होता है रक्त में पाया जाता है। जबकि class B protein vegetable protein में ग्लूटेन, लेग्यूमिन, जेलेटिन पाया जाता है। ग्लूटेन जो है गेहूं तथा अन्य अनाजों से प्राप्त होता है। लेग्यूमिन फलियों वाली सब्जियों और दालों से प्राप्त होता है। जेलेटिन जो है वनस्पति के ऊतकों से प्राप्त होता है, जिसे मांड, खमीर या पशुजन्य पदार्थ के अंतर्गत भी आती हैं, जो हड्डियों तथा लिगामेंट से प्राप्त किया जाता है। तो दोस्तों जैसे कि आप जाने प्रोटीन के बारे में बहुत सारी बातें, जैसे पूर्ण प्रोटीन में आपका मीट, अंडा, मछली, दूध से निर्मित पदार्थ आते हैं। अपूर्ण प्रोटीन में अनाज और फल सब्जियां आती हैं। और जो है प्रोटीन का अंतिम उत्पाद यूरिया होता है। पाचन क्रिया के दौरान प्रत्येक प्रोटीन एंजाइम की मदद से विघटित यानी टूटता है, जिसे ऊतक प्रयोग में लेते हैं। जैसे कि दोस्तों आपका बॉडी बिल्डरों के लिए उनके भार के अनुसार प्रत्येक केजी में 0.8 ग्राम प्रोटीन भोजन में लेना चाहिए। प्रोटीन जो है आपका, प्रोटीन से क्या लाभ होता है, ये एक खिलाड़ी के अभ्यास के दौरान जब एकत्रित कार्बोहाइड्रेट्स तथा वसा संग्रहण कम होता है तो शरीर प्रोटीन का उपयोग करके ऊर्जा बनाने का कार्य करता है। क्लेरो क्लोरेलो शैवाल में प्रोटीन सत्तर परसेंट पाया जाता है, सोयाबीन में तिरालीस परसेंट, मूंगफली में छब्बीस परसेंट और इसके पश्चात दालें, सूखे मेवे तथा अनाज में पाया जाता है। पत्तेदार सब्जियों में पाँच से सात परसेंट पाया जाता है। दोस्तों ये था आज के सेशन का बीस MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चंस में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।